जनपद बलरामपुर से संबंधित श्रद्धालु जो उड़ीसा प्रांत से बाबा भुवनेश्वर नाथ की यात्रा से लौट रहे थे, जनपद बालासोर उड़ीसा में बस के पलट जाने से जनपद बलरामपुर के निवासी दो लोगों की मृत्यु व दस लोगों के घायल होने के संबंध में अपर पुलिस अधीक्षक दक्षिणी नम्रता श्रीवास्तव द्वारा एक वीडियो जारी कर दी गई जानकारी। आपको बता दें कि बलरामपुर अपर पुलिस अधीक्षक दक्षिणी नम्रता श्रीवास्तव द्वारा एक वीडियो जारी कर जानकारी देते हुए बताया गया कि दिनांक 28 नौ 2024 को थाना जलेश्वर जनपद बालासोर राज्य उड़ीसा के उपनिरीक्षक चिरंजीव राउत राज्य उड़ीसा द्वारा सूचना प्राप्त हुई कि बस संख्या यूपी इक्यावन ए टी बासठ सत्तानवे कृष्णा बस जो डुमरियागंज सिद्धार्थनगर से विभिन्न तीर्थ स्थलों का भ्रमण करते हुए उड़ीसा प्रांत के बाबा भुवनेश्वर नाथ कोणार्क जगन्नाथपुरी की यात्रा करके लौट रही थी कि रास्ते में जनपद बालासोर में पलट गई व दुर्घटनाग्रस्त हो गई। उक्त बस दुर्घटना में जनपद बलरामपुर के थाना गौरा चौराहा क्षेत्र के दो व्यक्तियों की मृत्यु हो गई व नौ व्यक्ति घायल है तथा थाना पचपेड़वा क्षेत्र के एक व्यक्ति घायल हुए हैं। सभी घायलों का इलाज जनपद बालासोर उड़ीसा में चल रहा है। उक्त दुर्घटना की सूचना प्राप्त होते ही घायल व मृतकों के परिजनों को सूचना दे दी गई है एवं उनके सहयोग हेतु हर संभव मदद की जा रही है।
आज प्रातःकाल ये सूचना प्राप्त हुई कि उड़ीसा के जनपद बालासोर में एक बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई है और इसके अंतर्गत दस लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं जो जनपद बलरामपुर के हैं और दो लोग उन लोगों की डेथ हो गई है जनपद बलरामपुर के। इस सूचना पे जो है उनके परिजनों को स्थानीय थाने के द्वारा सूचित किया कर दिया गया है और उनके सहयोग के लिए हर संभव कार्रवाई की जा रही है।